Hello friends, welcome back to Jashan's Creations. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बढ़िया हैं, खुश हैं और हेल्दी हैं। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे आप बहुत ही आसान तरीके से अपने मनपसंद कलर की dori Piping घर पर ही बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने ये फैब्रिक ले लिया है, कॉर्नर पकड़कर इस तरह फोल्ड कर दिया है और ये जो तिरछा आया है हमारे पास फैब्रिक, इसको ऐसे प्रेस कर लेंगे, क्योंकि dori Piping जो होती है वो हमेशा तिरछे ही कपड़े में बनाई जाती है। तो ऐसे हम इसको तिरछा कट कर लेंगे। तो तिरछा कट करने के बाद हमारे पास कुछ इस तरह से फैब्रिक आ जाएगा। तो इस फैब्रिक से हम तिरछी पट्टियाँ कट करेंगे। अब अब इस पर हम पौने दो इंच का यानी 1.75 इंचेस का मार्क लगा लेंगे। इतनी चौड़ी हमने पट्टियाँ कट करनी है। तो इस तरीके से हम का-, काफ़ी सारी पट्टियाँ कट कर लेंगे। बेसिकली जितनी आपको लंबी dori Piping चाहिए ना, तो उसके अकॉर्डिंग आप जो है लेंथ के अकॉर्डिंग आप स्ट्रिप्स को हम कट कर लेंगे। और कट करने के बाद हम इसके अंदर डोरी इंसर्ट करेंगे। वो मैं अभी आपको आगे बताती हूँ कि वो हम कैसे करेंगे। और ये ना मल्टीपल यूज़ होते हैं इस पाइपिंग के, आप नेक पर लगा सकते हैं, चाक पर लगा सकते हैं या कोई इससे डिज़ाइन भी क्रिएट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी स्ट्रिप्स कट हो गई हैं। अब इन्हें ज्वाइन कैसे करना है मैं बताती हूँ आपको। अब ये दो स्ट्रिप्स ऐसे रख लेनी है, दोनों की सीधी साइड ऊपर है, इस तरीके से पलट लेना है इसको और ऐसे तिरछा रखेंगे और यहाँ पे एक स्टिच लगाएंगे एक पैर की सिलाई रख के। मैं आपको मशीन पे बताती हूँ। यहाँ पर जब हम इसको ऊपर रखेंगे ना इसके ऊपर, तो ये कॉर्नर हमारा बाहर निकलना चाहिए थोड़ा सा। तो जहाँ से सिलाई हमने लगानी है वहाँ तक ये कॉर्नर बाहर होना चाहिए ऐसे, और यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे इसमें। तो बिल्कुल एक पैर की, अ, स्टिचिंग इसमें हम देंगे और इस तरीके से हम सारी स्ट्रिप्स को जो है ज्वाइन कर लेंगे। स्ट्रिप्स को ज्वाइन करने के बाद फ्रेंड्स ये ना कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। ये मैंने ऐसे इसको ज्वाइन कर लिया। ये उल्टी साइड अंदर की साइड है, सीधी साइड बाहर है और मैंने ना इसको डबल करके इस पर प्रेस लगा लिया है। ऐसा करने से ये बहुत ही फिनिशिंग के साथ रेडी होगी हमारी dori Piping. प्रेस कर दिया ना हमने, देखिए उल्टी साइड अंदर कर दी है और एज से एज मिलाकर मैंने इसको डबल फोल्ड कर दिया है। अब इसमें डोरी कैसे लगाएंगे? डोरी जो है ना, ये देखिए जो मार्केट में मिल जाती है, बहुत ही चीप, अ, प्राइस में मिल जाती है ये। अब हम इसको इसके ऊपर रखेंगे, ओपन साइड की तरफ रखेंगे। एक साइड तो हमारी क्लोज है ना, क्योंकि हमने डबल किया है इसको, तो क्लोज वाली साइड पे नहीं रखना है, ओपन साइड पे रखना है। और ऐसे हम इसके अंदर रख के ना इसके बिल्कुल साथ साथ डोरी के हम इसमें स्टिच लगा देंगे। और जो हमारी ओपन साइड है वो क्लोज साइड के पास नहीं ले जानी है, थोड़ा पीछे रखनी है। ऐसे रखेंगे और हल्का सा हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, मतलब ये ना, अ, सेंटर तक आ जाता है इसका फोल्ड जो है। तो ऐसे रख के हम इसके बिल्कुल साथ साथ स्टिच कर लेंगे।
ये देखिए मैं करी ना। और फ्रेंड्स ये ना मैं, मेरे पास सिंगल फुट नहीं है, मेरे पास डबल फुट है। ये देखना मैं आपको दिखाती हूँ, डबल फुट से भी ये बहुत ही सुंदर बन के रेडी होती है पाइपिंग। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ रेडी हो रही है पाइपिंग। तो अगर आपके पास सिंगल फुट नहीं है तो डबल फुट से भी आप इतनी बारीक पाइपिंग बना सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा ध्यान से पाइपिंग को बनाना है। हल्का हल्का पीछे से खींचते जाएंगे, बहुत ज़ोर से नहीं खींचना है, बहुत ही हल्का हल्का हम खींचते जाएंगे और बिल्कुल साथ साथ हमने धीरे धीरे स्टिच को लगाते जाना है। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास सिंगल फुट नहीं है तो डबल फुट से भी आप इतनी सुंदर पाइपिंग को बना सकते हैं बहुत आसानी से। तो ये तो मेरे पास एक मैचिंग सूट मुझे बनाना था, तो मैं उसके ये नेक पर लगाऊंगी और उसके लिए एक बॉर्डर बनाना है, तो उसके ऊपर नीचे मैं दो साइड पर इससे बॉर्डर क्रिएट करूँगी। तो बस हमारी पाइपिंग बनकर रेडी है। अब मैं आपको दिखाती हूँ फाइनल लुक कि ये कैसी बन के रेडी हुई है। ये देखिए फ्रेंड्स कितनी ही बारीक और फिनिशिंग के साथ ये रेडी हुई है हमारी पाइपिंग। और जैसे हम हमें मार्केट से मिलती है ना, तो मार्केट में तो कई बार ऐसी होती है कि उनके साइड से धागे निकल रहे होते हैं, तो ये बिल्कुल भी इसका कोई धागा नहीं निकलेगा क्योंकि हमने इसको डबल फोल्ड कर दिया था ना, तो इस वजह से। अब अब फ्रेंड्स अब आप इसका मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप इससे अपने नेक पर लगाकर फोल्ड कर सकते हैं, या नेक में फ्रंट पर पट्टी से डिज़ाइन दे सकते हैं, या अपने चाक पर इसको लगा सकते हैं, या आपका जैसे कोई बॉर्डर है ना बॉटम में, तो उसके ऊपर नीचे लगाकर बॉर्डर को भी आप इसको फिनिशिंग दे सकते हैं। तो जैसे मुझे इससे नेक क्रिएट करना है और एक बॉर्डर भी क्रिएट करना है, वीडियो के एंड में मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने इसको किस तरह से नेक डिज़ाइन किया है और प्लस उसका एक बॉर्डर भी बनाया है जो मैंने स्लीव्स के लिए रेडी किया था। और फ्रेंड्स ये जो मैंने ये फोल्ड किया था ना इसको, अब जैसे कई बार आप नेक पे लगाते हो तो यहाँ से अब आपको फोल्ड करने का कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा, एज it is इसको रखो और स्टिच लगा दो बस इसको ऐसे। जैसे फोल्ड करने में कईयों को ना कॉर्नर से प्रॉब्लम आती है, कभी ढंग से फोल्ड नहीं होता है, सिलाई ऊपर नीचे चली जाती है, तो वो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। बस ऐसे सीधा रखना है और इसमें स्टिचिंग हमने लगा देनी है। और फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इससे ये बॉर्डर रेडी किया है। इस बॉर्डर के एक तरफ तो उन्होंने दिया हुआ था पाइपिंग, लेकिन दूसरी साइड नहीं था, तो इधर मैंने ये वाली पाइपिंग दे के इसको फिनिश किया है। तो कितनी फिनिशिंग के साथ इसमें ये रेडी हुआ है, सुंदर लग रहा है। और इसके सूट का नेक भी मैंने इसी पाइपिंग से रेडी किया है, देखिए। और दो दिन बाद मैं इसकी वीडियो अपलोड करूँगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.